हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी? आई होप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल NSY LEARNING में। आज की वीडियो में हम एक छोटा सा स्ट्रक्चर करने वाले हैं जो हम डेली की लाइफ में अपने डेली बातों में जिनको यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे मुझे तुमसे बात करना अच्छा लगता है, मुझे खाने में पिज़्ज़ा पसंद है, मैं उससे बात करना चाहूँगी। ऐसे सेंटेंसेस तो होते हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। कहने को तो छोटा सा स्ट्रक्चर है लेकिन बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। इसको अगर आप अच्छे से समझेंगे तो आप डेली टू डेली लाइफ में अच्छे से बातें कर पाएंगे। तो देखते हैं कैसे इसके रूल है और कैसे इसका यूज होता है। आज है हमारा topic use of like to, यानी कि पसंद करना, ठीक है, किसी चीज़ को पसंद करना या अच्छा लगना। हम इसका यूज प्रेजेंट टेंस में भी सीखेंगे, पास्ट टेंस में भी सीखेंगे और फ्यूचर टेंस में भी सीखेंगे, ठीक है। पहले जान लेते हैं कैसे सेंटेंस पहचानेंगे हम कि ये इससे बनेंगे, कि सेंटेंस के लास्ट में क्या होगा जो हम लाइक टू का यूज करेंगे। जैसे हम प्रेजेंट में बोलते हैं तो क्या आएगा, पसंद है, मुझे पिज़्ज़ा खाना पसंद है, मुझे लाल रंग पसंद है, ठीक है। पसंद करता हूँ, मैं तुमसे मिलना पसंद करता हूँ। अच्छा लगता है, मुझे तुमसे बातें करना अच्छा लगता है। तो ये जो है हमारा स्ट्रक्चर प्रेजेंट टेंस का है। अब अगर हम पास्ट की बात करते हैं तो क्या है, पसंद था, मुझे बचपन में कॉमिक्स पढ़ना पसंद था। बचपन में हम कॉमिक्स पढ़ते थे ना, तो हमें बचपन में कॉमिक्स पढ़ना पसंद था। पसंद करता था, मैं बचपन में अपने दोस्तों के साथ खेलना पसंद करता था। अच्छा लगता था, मुझे टीवी पर रामायण या महाभारत देखना अच्छा लगता था। कब? बचपन में, पहले की बात हो रही है, पास्ट टेंस की बात हो रही है। अब आते हैं फ्यूचर की बात। चाहेगा, चाहेगी या चाहेंगे, क्या तुम मुझसे मिलना चाहोगे? क्या तुम चाय पीना चाहोगे? तुम चाय लोगे या कॉफ़ी लोगे? ऐसे हम काफ़ी बातें बोलते हैं। तो उसके लिए हमारा फ्यूचर टेंस में लाइक टू का यूज होगा, आगे स्ट्रक्चर से सीखेंगे। पसंद करेगा, वह तुमसे मिलना पसंद नहीं करेगा, उसे तुमसे बात करना अच्छा नहीं लगेगा। तो ऐसे जो भी सेंटेंस बनेंगे हमारे लाइक टू से ही बनेंगे। अब बारी-बारी से एक-एक को सीखते हैं। पहले हम प्रेजेंट में स्ट्रक्चर क्या होगा हमारा, जैसे हमारा स्ट्रक्चर है subject plus like to plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया, मुझे पढ़ाना अच्छा लगता है, मुझे पढ़ाना अच्छा लगता है, या मैं पढ़ाना पसंद करती हूँ, ठीक है। तो किसी भी लैंग्वेज में बोलो, कैसे भी वर्ड बोलो, लेकिन हमें सेंस को पकड़ना है कि हमें क्या करना अच्छा लगता है। तो क्या बोलेंगे, सब्जेक्ट मुझे है तो आई, आई के बाद लाइक टू टीच, ये हमारा सेंटेंस बन गया। अगर हम करते हैं नाउन का यूज तो हम टू नहीं लगाएंगे, ठीक है। नाउन क्या है? अब जो भी इस दुनिया में कोई भी चीज़ है जिसका नाम है वो क्या है? नाउन, ठीक है। जैसे मैंने कहा कि मुझे तुम अच्छे लगते हो, तो लाइक टू नहीं लगाएंगे, तो I like you लगाएंगे। आपने काफ़ी बार सुना भी होगा, लाइक टू का यूज सीख रहे हैं, लेकिन जो टू है उसका यूज कब होगा? जब हम एक्शन लगाएंगे, यानी कि वर्ब की फॉर्म लगाएंगे हम, तो हमारा लाइक टू से बनेगा सेंटेंस। अगर हम एक्शन नहीं लगाते हैं, जैसे मुझे सेब पसंद है, मुझे लाल रंग पसंद है, तो I like to नहीं बोलेंगे, I like red colour, I like apple, ठीक है। ऐसे हम टू का यूज करेंगे, किसके साथ? वर्ब की फॉर्म होगी या एक्शन होगा तो हम टू लगाएंगे। एक बात और समझा देती हूँ मैं इसी में आपको, अगर हम कभी भी यूज करते हैं फॉर, फॉर, तो मैं अगर टू की जगह फोर यूज करेंगे तो टीच नहीं लिखेंगे, हम टीचिंग लिखेंगे। I like for. आपकी इच्छा, आप कैसे भी बना सकते। अगर आप टू से बनाते हो तो आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे, अगर आप फोर से बनाते हो तो आप वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज करेंगे। ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है। अब लाइक है जो, इसमें अगर सिंगुलर पर्सन नंबर होगा, यानी कि सब्जेक्ट सिंगुलर होगा, एक होगा, तो लाइक्स हो जाएगा, ठीक है। ये मैं आपको टेंसेज में अच्छे से बता चुकी हूँ। अगर आप पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो पहले चैनल पे जाके बाकी की वीडियो देख लीजिएगा, ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। यानी कि प्रेजेंट में क्या है, सिंगुलर के साथ एस ई I S लगता है, और जो प्लूरल होते हैं उनके साथ हमारा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि लाइक का ही यूज होगा। I hope यहाँ तक समझ आ गया होगा आपको। अब पास्ट की बात करते हैं, जैसे मुझे पढ़ाना अच्छा लगता था। अगर हम पास्ट की बात करते हैं, मुझे पढ़ाना अच्छा लगता था, एक ही एग्जाम्पल को लेके काम करते हैं। मुझे पढ़ाना अच्छा लगता था, यानी पास्ट की बात है कि मुझे पढ़ाना अच्छा लगता, तो मुझे आए, अब लाइक की सेकंड फॉर्म हो जाएगी I like to teach, ठीक है। जब हम पास्ट की बात करेंगे तो लाइक की वर्ब लगेगी, ना कि टीच की वर्ब, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना, लाइक में हमेशा फर्स्ट फॉर्म का यूज होगा, ठीक है। अगर मैं बोलती हूँ नेगेटिव में, मुझे पढ़ाना अच्छा नहीं लगता था, तो पास्ट में नेगेटिव में क्या लगा देते हैं हम? Did. I didn't, अब डिड के साथ लाइक नहीं आएगा, लाइक he आएगा। I didn't like to teach, ठीक है। अगर मैं प्रेजेंट की बात कर रही हूँ कि मुझे पढ़ाना अच्छा लगता है, नहीं लगता है, तो I don't like to teach, ठीक है। ऐसे ही अगर हम कहते हैं क्या तुम्हें पढ़ाना अच्छा लगता है, तो डिड आ जाए, आगे आ जाएगा did you, did you like to teach, ठीक है, तुम्हें पढ़ाना क्यों अच्छा लगता है, तो why did you like to teach. अब अच्छे से आपको सेंटेंस को फ्रेम करना आ गया होगा, क्योंकि जो टेंस मैंने कराए हैं अच्छे से आपने अगर सीखे होंगे, प्रैक्टिस की होगी तो आपको यहाँ प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये पढ़ा हमने पास्ट का। अगर हम बात करते हैं अब प्रेजेंट में, अगर हम नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे? मुझे पढ़ना अच्छा नहीं लगता तो क्या आएगा, I don't like to teach. ठीक है, मुझे पढ़ाना अच्छा नहीं लगता। अगर हम उसके इंटरोगेटिव की बात करें तो डू आगे आ जाएगा, do I like to teach. मेरा पर्पज है आपको अच्छे से सिखाना, सीखना आपका काम है, प्रैक्टिस करना आपका काम है। अब देखते हैं हम, अगर मैं बोलूं क्या मुझे पढ़ाना अच्छा लगता है तो ये हो गया। क्या मुझे पढ़ाना अच्छा नहीं लगता तो क्या आ जाएगा, do I not like to teach. मुझे खेलना अच्छा नहीं लगता, I don't like to play. मुझे उससे बात करना अच्छा नहीं लगता, I don't like to talk to him. क्या तुम्हें उससे बात करना अच्छा लगता है, do you like to talk to him. ऐसे हम बोलते हैं। ऐसे ही आपको प्रैक्टिस करनी है। समझ आया आपको प्रेजेंट में कैसे यूज़ करना है और पास्ट में कैसे यूज़ करना है। अब बारी आती है हमारे फ्यूचर की। फ्यूचर में जब भी हम बात करेंगे सेंस ये निकलेगी, चाहेगा, चाहेगी या चाहोगे, या पसंद करेगा या अच्छा लगेगा। उसे तुमसे बात करना करना अच्छा लगेगा, या वो तुमसे बात करना चाहेगा, कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। या उन, तुम, उसे तुमसे बात करना पसंद है या पसंद होगा, जो भी सेंस निकलेगी ऐसे ही निकलेगी, केवल आपको सेंटेंस को देखना है कैसे वो बनाना है। तो उसे तुमसे बात करना, तो उसे क्या क्या हो गया, अगर लड़का है तो ही, लड़की है तो सी, ठीक है। उसके बाद हम जो भी लगाएंगे वुड लाइक लगाएंगे। जब भी साइंस सेंस हमारी ये निकलेगी तो क्या होगा, वुड लाइक। तो she would like, would like to, फिर हमारे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी टॉक, किससे, उससे, तुमसे, टॉक टू you, ठीक है। समझ आया? वो तुमसे बात करना नहीं चाहेगी या उसे तुमसे बात करना पसंद नहीं होगा, तो क्या लगाएंगे हम, she Would not like to talk to you. छोटा सा स्ट्रक्चर है, छोटा सा टॉपिक है, बट बड़े काम की चीज़ है, इसको आप यूज़ कीजिएगा, देखना आपको कितना अच्छा लगेगा, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। कॉन्फिडेंस कब आता है? जब हम बोलना सीखेंगे धीरे धीरे। जब आप बोलना सीख जाएंगे तो कॉन्फिडेंस अपने आप से आने लगेगा, और कॉन्फिडेंस भी तब आएगा जब आप प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। बिना प्रैक्टिस के कुछ नहीं होने वाला। अगर आप चाहते हो english सीखना या आपने मन बना लिया english सीखने का, तो प्रैक्टिस ज़रूर करना। अब आता है नेगेटिव सेंटेंस में आ जाते हैं हम, तो would you like to, would you like to talk to you, ठीक है, या वुड ही या वुड सी भी लगा सकते हैं हम, जो भी आपका सब्जेक्ट हो वो आप यूज कर सकते हैं। अगर आपने पूछना हो कि आप चाय लेना पसंद करोगे या आप चाय लेना चाहोगे, तो कैसे बोलोगे? बोलो, अगर हमने पूछा क्या आप चाय लेना चाहोगे, तो would you like to tea, या कॉफ़ी लेना चाहोगे और कॉफ़ी, ठीक है। क्या तुम मुझसे बात करना चाहोगे, would you like to talk to me. क्या तुम मुझसे मिलना चाहोगे, would you like to meet me. ऐसे ही सेंटेंसेस को आपको बनाना है। I hope आपको अच्छे से तीनों टेंसेस कवर हो गए हैं, आपको लाइक टू का यूज़ कंप्लीट आ गया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।